Hi friends, Assalamualaikum Ronak Jahan Vlogs में आप सबका वेलकम। तो कैसे हैं आप सब? तो आज मैंने बनाई हूँ मटन महारानी, बहुत ही सिंपल और इजी वे में। तो इसके लिए लगेगा हम लोगों को एक किलो मटन मैंने अच्छी तरीके से धो ली हूँ और इसको अब हम लोग कुकर में सीटी लगा लेंगे ताकि हमारा गोश्त गल जाए। मैंने सिर्फ नमक और एक एक से डेढ़ गिलास पानी डाल के मैंने गोश्त को जो है सीटी लगा ली हूँ ताकि हमारा गोश्त एक तरफ जल्दी जल्दी बॉईल होता रहे और साथ साथ हमारा जो मटन महारानी का जो मसाला है हम वो बनाते जाएंगे। तो ये बनाने के लिए हम लोगों को लगेगी फ्राई की हुई प्याज मैंने ले ली है, फ्राई ऑनियंस हमने ले लिया, तीन से चार बड़ी साइज़ की प्याज को हमने फ्राई कर ली और उसको रेडी रख ली है इसका ग्रेवी बनाने के लिए। थोड़े से सूखे मसाले लगेंगे हम लोग को, धनिया पाउडर टू टेबल स्पून, लाल मिर्च powder one and half table spoon, हल्दी हाफ़ टी स्पून और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये जो है मगज़ मगज़ भी हम लोग को दो टेबल स्पून भर के लगेंगे। टमेटोज़ मोटा मोटा चॉप कर लिया है ताकि उसको पीस लेंगे हम लोग। और फ्रेश धनिया की पत्ती और जो भगोने में मैंने प्याज फ्राई करी थी वही भगोने में हम लोग हमारा जो है मटन का महारानी मटन बनाएंगे। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो सबसे पहले मटन महारानी की जो ग्रेवी रेडी कर लेंगे हम लोग। मैंने प्याज जो मीडियम चार से पाँच मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने फ्राई कर लिया था, वो फ्राई करी हुई प्याज, अदरक लहसुन दो से तीन बड़े टेबलस्पून अदरक लहसुन ले ली है। और मगज़ यानी ये जो वाइट बीन्स होती है वो मैंने दो टेबलस्पून भर के लिया है। और हल्दी हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च one and half table spoon, धनिया पाउडर टू टेबल स्पून मैंने लिया है और ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून। और इसमें हम लोग ऐड करेंगे खोपरा खोपरा सूखा खोपरा जो है हमने दो टेबल स्पून भर के लिया है। इससे क्या है ना, हमारी जो ग्रेवी है ना एकदम क्रीमी टेक्सचर आता है और बहुत ही स्मूथ टेक्सचर आता है हमारे ग्रेवी का। तो ये देखिए माशाल्लाह मैंने इसको स्मूथ ग्रेवी की तरह पीस ली हूँ। और जैसे ही हमारा तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा, ज़्यादा गर्म नहीं करना है वरना हमारा मसाला जल जाएगा। तो हल्का सा गर्म होने पर हमने ये पीसा हुआ जो पेस्ट है मटन महारानी का, ये हम लोग तेल में डाल के इसको फ्राई कर लेंगे। और इसके साथ मैंने डाल दी हूँ दो से तीन तेज़ पत्ता, ये भी हमारे ग्रेवी के साथ साथ फ्राई हो जाएंगे। तो जो हमारा मटन महारानी की जो ग्रेवी है ये अच्छी तरीके से हमने भून लिया है। एक से दो मिनट तक हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। और इसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको थोड़ा सा ग्रेवी टाइप कर ली हूँ ताकि जो है खाने में थोड़ा सा ग्रेवी वगैरह जो खाने में अच्छी लगती है रोटी वगैरह में, वरना इसका पानी सूख जाएगा। तो इसके बाद जो है तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने ले ली हूँ। इसको मैंने मोटा मोटा चॉप करके इसको मैंने बारीक सा पेस्ट बना ली हूँ। तो ये भी हम लोग इस हमारी जो ग्रेवी में ऐड कर लेंगे। तो माशाल्लाह जब हमारा मटन का जो ग्रेवी जब तेल छूट गया था तब हमने इसमें टमाटर ऐड कर लिया था। ओके, इसके बाद जो है हमारा है ना गोश्त अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका था। तीन से चार सीटी में अल्हम्दुलिल्लाह तो हमने जो है गोश्त को अलग से निकाल लिया और हमारी ये जो ग्रेवी में ऐड कर लिया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको एक से दो मिनट तक अच्छी तरीके से भून लेंगे ताकि जो सारे जो हमारे मसाले हैं गोश्त को अच्छी तरीके से लग जाए। तो माशाल्लाह बहुत ही जल्दी बन जाती है हमारी ये जो मटन महारानी की जो ये जो ग्रेवी है बहुत ही जल्दी बन जाती है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बिल्कुल टाइम सेविंग है। एक तरफ आप लोग गोश्त उबालने के लिए रख दीजिए और एक तरफ जो सारे जो मैंने आपको मसाले बताई हूँ वो है ना उसको अच्छी तरीके से पेस्ट बना के पीस लीजिए। और इसके बाद आपको जो है फटाफट तेल गरम करके जो है मसाले जो मैंने जो आपको बताई हूँ उसका एक बैटर बना के इसको अच्छी तरीके से भून लेना है एक से दो मिनट और इसमें गोश्त ऐड कर देना है। और गोश्त ऐड करने के बाद हम लोगों को क्या करना है, ये गोश्त और दोनों मसाले जो है अच्छी तरीके से भून लेना है। तो भूनते भूनते माशाल्लाह ये देखिए हमारा जो गोश्त है अच्छी तरीके से भून चुका है और माशाल्लाह एकदम क्रीमी टेक्सचर आता है। जो खोपरा और जो मगज़ वगैरह जो इसमें ऐड किए हमने, इससे ना बहुत ही स्मूथ टेक्सचर आता है हमारे ग्रेवी का। तो आप लोग चाहे तो इसमें इस टाइम पे आप लोग इसको चाहे तो सूखा भी रख सकते हैं, यानी आप लोग सूखी, सूखा मटन महारानी भी रख सकते हैं या फिर आप लोग इसको ग्रेवी टाइप भी बना सकते हैं। तो मैंने इसमें कौन सा पानी ऐड किया, जो हमारे गोश्त का जो बॉईल करने के टाइम पे जो पानी बचा था तो हमने वो पानी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया, वो पानी हमने इसमें ऐड कर लिया और थोड़ा सा हमने इसको लूज़ कर लिया है, हमारी ग्रेवी को थोड़ा सा शरबा टाइप कर लिया है। तो आपकी मर्ज़ी, आप लोग चाहिए आप लोग सेमी सॉलिड रख सकते हैं या फिर पतला रख सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, आपको जैसे खाना है। खाने में टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगा। माशाल्लाह एकदम ज़बरदस्त यम बनती है ये डिश। और इसको हम लोग गार्निश करेंगे फ्रेश धनिया की पत्ती के साथ। और इसको इस तरीके से जब हम चार से पाँच मिनट अच्छी तरीके से पका लेंगे, हम इसकी गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह हमारी मटन महारानी बन के रेडी हो चुकी है। आप लोग इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म रोटी के साथ, चावलों के साथ, आपकी मर्ज़ी, आप लोग को जैसे चाहिए आप लोग खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी इस झटपट वाली मटन महारानी की रेसिपी को ज़रूर लाइक कीजिए, आपके इस फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स में शेयर कीजिए, मुझे सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।